Hello everyone, welcome back to the channel. तो सीरीज़ की आज ये फोर्थ वीडियो है। अगर आपने लास्ट थ्री वीडियोस नहीं देखी है तो ज़रूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है। अच्छे क्वेश्चन आपसे छूट नहीं जाने चाहिए। वहीं पे अगर हम बात करते हैं इस पीडीएफ की तो आपको ये टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, वो भी उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो without any delay let's begin with the first question. तो पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि radial splits in timber originating from bark and narrowing towards the pith are known as. छाल बार्क से आरंभ करते हुए पिथ मिज्जा की तरफ संकरी होती जाती प्रकाष्ठ में प्रिज्मीय फोंक कहलाती है। जब क्वेश्चन को रीड कर रही हूँ आप भी उसी संग रीड करिए या आप उससे फास्ट रीड कर सकते हो तो अच्छी बात है, और आप उसका आंसर का ऑप्शन अपने मन में सोच लीजिए। फिर क्या है, आप एक पेपर पर लिखते हुए चलिए, जितने क्वेश्चन आपको लगते हैं कि आपने सही सोचा है आप या तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइए अपना स्कोर कितने क्वेश्चन सही थे, तो आपको भी एक आइडिया लगेगा कि अच्छा हाँ मेरी प्रिपरेशन कितने अच्छे से हो रखी है। तो अगर हम देखें तो ये H P triple S B J E दो हज़ार सोलह का, इनफैक्ट ये ई एस सी में दो हज़ार नाइनटीन नाइन्टी नाइन में पूछा गया है। वहीं पे ये यहीं ख़त्म नहीं होता है, अब इसी तरीके से घुमा के इस क्वेश्चन को the radial splits which are wider on the outer side, मतलब जो हमारा लॉग था, जो हमने पूरा टिम्बर का स्ट्रक्चर देखा था लास्ट वाले वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा तो जरूर देखिए। तो बेसिकली ये कह रहा है कि आउटर साइड में जो हमने आउटर साइड में ज़्यादा है और अंदर जाते जाते जब हम अंदर की तरफ जाते हैं तो वो थोड़ा सा कम सिकुड़, मतलब सिकुड़ जा रहा है, बाहर बहुत चौड़ा है और अंदर की तरफ सिकुड़ता जा रहा है, तो नैरो हो रहा है हमारे अंदर की तरफ। तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, तो उसके लिए एक डायग्राम है, मैं आपको दिखाना चाहूँगी। तो ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट डिफेक्ट्स के शेप हैं, तो आप देखिए। तो अगर आप कप शेप और रिंग शेप की बात करते हैं तो कप शेप और रिंग शेप में क्या है कि जो एनुलर रिंग्स होती है, अगर आपको याद हो तो हमने सबसे पहले देखा था लास्ट में जो टिम्बर का पूरा डायग्राम है कि ये पिथ होता है, फिर हमारा हार्ट आता है, then sap, then cambium layer, then inner bark, फिर आउटर बार्क। तो जब हमारा एनुअल लेयर, और यहाँ पे एक हमारी ये होती है मेडुलरी रिंग्स, ये हमारी मेडुलरी रिंग्स होती हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें ये जो होता है हमारे एक साल पे एक पूरी जो सर्कल बनती है उसे बोलते हैं एनुअल रिंग्स। तो बेसिकली कप शेक और एनुअल रिंग्स, रिंग्स की बात करें, रिंग शेक की बात करें, कप शेक और रिंग शेक की, तो ये एनुअल रिंग्स को फॉलो करती है। मतलब जब एनुअल रिंग्स में आपको डिफेक्ट देखने को मिलेगा तो आपका ये वाला डिफेक्ट आता है। अब कप शेक में क्या है कि ब्रेक डाउन देखने को मिलेगा आपको, लेकिन एनुअल रिंग क्या है कि पूरी एनुअल रिंग पर रिंग शेक में क्या है आपको एनुअल रिंग पे पूरे पे डिफेक्ट देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर हम बात करते हैं और ऑप्शंस की देख लेते हैं तो हार्ट शेक क्या होता है, जब हमारा हार्ट में, जब हमारे हार्ट में क्रैक आने लगता है, मतलब सेंटर में जब क्रैक आने लगेगा तो हार्ट शेक हो जाएगा। वहीं पे अगर हम बात करते हैं स्टार शेक की, तो आप अभी क्वेश्चन में जो बोला है वही है ये कि बाहर की तरफ ज़्यादा वाइडर, बहुत चौड़ा डिफेक्ट देखने को मिलता है, अंदर की तरफ ये पतला होता जाता है। तो इस तरीके के जो डिफेक्ट है उसे हम स्टार शेक बोलते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें रेडियल शेक क्या होता है, तो रेडियल शेक क्या है, जब हमारा प्लांट है वो टूट के गिर जाता है या फिर फेल डाउन हो जाता है और सन के एक्सपोजर में आ जाता है, तो जो डिफेक्ट हमें देखने को मिलता है उसे हम बोलते हैं रेडियल शेक। तो जब फेल डाउन होने के बाद जो डिफेक्ट हमें देखने को मिलता है उसे हम रेडियल शेक बोलते हैं। तो अभी इस क्वेश्चन का आंसर हमारा स्टार शेक हो जाएगा, क्योंकि बाहर की तरफ वो ज़्यादा वाइडर है इन कंपेयर टू अंदर की तरफ वो नैरो होता जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो वो कुछ इस तरीके से है कि the type of cement used in lining of deep tube wells is, गहरे नलकूप की लाइनिंग के लिए किस प्रकार के Cement का प्रयोग किया जाता है। तो पहला ऑप्शन है ब्लास्ट फर्नेस स्लैग Cement, वात्या भट्टी धातुमल Cement. सेकंड ऑप्शन है Portland pozzolana cement, Portland pozzolana cement, oil well cement, तेल कूप Cement, हाई एल्यूमिना Cement, उच्च एल्यूमिना Cement. एसएससी 2019 का क्वेश्चन है ये, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो नलकूप, गहरे नलकूप की लाइनिंग के लिए, डीप ट्यूबवेल्स की लाइनिंग के लिए हम ऑयल वेल Cement को यूज़ करते हैं, ऑयल वेल Cement की यूज़ करते हैं। C option will be the correct answer वहीं पे। लेकिन हम बात करें तो ब्लास्ट फर्नेस स्लैग जो हमारा है, ब्लास्ट फर्नेस स्लैग जो है हमारा, ये किस तरीके का Cement होता है? तो इसमें क्या है कि पहले पहली बात नाम में लिखा, तो जो ओपीसी हमने ऑर्डिनरी जो Cement पढ़ा है जिसमें हमारा मिसाल विद डबल एस और डबल ए होता है, जिसमें हमारा magnesium, iron oxide, lime, silica, alumina, alkali, sulphur, इन इन सब का जो एक प्रपोर्शन होता है, पर्टिकुलर प्रपोर्शन होता है, उसे हम ओपीसी बोलते हैं। उसी में अगर हम स्लैग को, तो ओपीसी में ही अगर हम जो स्लैग है, जो हमारा स्टील के मैन्युफैक्चर में जो स्लैग मिलता है, जो स्लैग है, स्लैग वो भी कहाँ से, जो हमें स्टील का जब मैन्युफैक्चर करते हैं, जब स्टील फर्नेस में बन रहा होता है, तो जब हम मैन्युफैक्चर करते हैं और हमें जो स्लैग मिलता है उसको जब यूज़ करते हैं, ओपीसी में मिक्स करके जो बनाते हैं, उसी को हम ब्लास्ट फर्नेस स्लैग Cement बोलते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें तो ये कहाँ यूज़ किया जाता है, तो ये मोस्टली मास कंक्रीटिंग में यूज़ किया जाता है। अब देखो इस तरीके से आप पता कर सकते हो मास कंक्रीटिंग में यूज़ किया जा रहा है, इसका मतलब इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन कम होगी, क्योंकि मास कंक्रीटिंग में क्या है, हीट ऑफ हाइड्रेशन ज़्यादा होगी तो साउंड अनसाउंडनेस की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। इसका मतलब क्या है, ये low heat of hydration show करता है, इसलिए मास कंक्रीटिंग वर्क में यूज़ किया जाता है। वहीं पर हम बात करते हैं हमारे पोर्टलैंड, पोर्टलैंड पोजोलोना Cement की, तो पोर्टलैंड पोजोलोना Cement क्या है कि बेसिकली ये ओपीसी, ओपीसी जो होता है हमारा ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement, उसी में जब हम पोजोलोनिक मिला देते हैं, पोजोलोनिक मटेरियल मिला देते हैं। पोजोलोनिक मटेरियल हमारे दो तरीके के हो सकते हैं, एक हो सकता है हमारा आर्टिफिशियल, एक हो सकता है हमारा आर्टिफिशियल और एक हो सकता है हमारा नेचुरल। हम अगर आर्टिफिशियल पोजोलोनिक मटेरियल की बात करें, अगर आर्टिफिशियल पोजोलोनिक मटेरियल की बात करें तो जैसे फ्लाई ऐश हो गया, फ्लाई ऐश हमारा क्या है, पोजोलोनिक मटेरियल है, वो भी फ्लाई आर्टिफिशियल। वहीं पे अगर हम नेचुरल की बात करें तो जैसे हम सुर्खी यूज़ कर सकते हैं, जो हमारा बर्न्ट क्ले होता है, सुर्खी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम राइस का जो हस्क है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब हमारे क्या है, नेचुरल पोजोलोनिक मटेरियल है। तो जब पोजोलोना मटेरियल को हम ओपीसी के संग मिलाते हैं तो ये हमें पोर्टलैंड पोजोलोना Cement मिलता है। अब इसकी खास बात क्या है कि एक तो ये इको फ्रेंडली है, अगर इसकी बात की जाए पोजोलोनिक मटेरियल की तो ये इको फ्रेंडली है। फिर हम इसमें पोजोलोना मटेरियल बना रहे हैं तो हमें ये इकोनॉमिकल भी पड़ता है, तो ये इकोनॉमिकल भी है, इकोनॉमिकल। फिर अगर बात करें हम सल्फर अटैक से बहुत अच्छा रेजिस्टेंस शो करता है, इसकी अगर हम बात करी जाए तो ये सल्फर रेजिस्टेंस से बहुत अच्छा रेजिस्टेंस शो करता है सल्फर अटैक से, तो सल्फर अटैक के लिए हमारा रेजिस्टेंस है इसके तरफ।
तो सल्फर अटैक से रेजिस्टेंस शो करता है। वहीं पे क्या बात करते हैं, जो इसके पार्टिकल्स है वो बहुत फाइन होते हैं। अगर इन पार्टिकल्स की बात करें तो ये बहुत फाइन होते हैं। फिर हाई एल्यूमिना Cement के बारे में तो सब जानते हैं कि जब हम एल्यूमिना की मात्रा बढ़ा देते हैं क्विक सेटिंग को शुरू करने लगता है, बहुत जल्दी इसमें सेट होने लगती है, जल्दी हाइड्रेशन की प्रोसेस शुरू हो जाती है। तो हाई एल्यूमिना Cement वो हो गया। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Cement है। पर यहाँ पर अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन की, तो वो बोल रहा है कि गहरे नलकूप की लाइनिंग के लिए कौन सा Cement यूज़ करेंगे, तो वो हमारा हो जाएगा ऑयल वेल Cement. वेल, अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो वो कुछ इस प्रकार से कि what is the amount of water use to conduct initial setting time test of cement which has a standard consistency of P. Cement के प्रारंभिक सेटिंग समय परीक्षण करने के लिए प्रयुक्त पानी की मात्रा क्या है जिसमें पी एक मानक स्थिरता है। SSC JE 2018 का क्वेश्चन है, वहीं पे ये यहीं खत्म नहीं होता है। तो अगर हम बात करें तो देखिए अलग तरीके से भी पूछा गया है कि if P is the percentage of water required for normal consistency, water to be added for determination of initial setting time. आप देख सकते हो 2017 में भी पूछा गया है, U P R V U G N L 2015 में, H P triple S B 2017 में, ई एस ई का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक बार नहीं, 1995 में, 2010 में, 2011 में। तो आप देख सकते हो ये क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके नोट्स में इंक्लूड होना चाहिए। तो ऑप्शन देखिए किस तरीके से हैं, 0.55 P, 0.60 P, 0.85 P, 0.95 P. Question का आंसर बहुत ईजी है, 0.85 P will be the correct answer. लेकिन अब हमको समझ लेते हैं तो बेसिकली क्या होता है कि अगर हम ओपीसी की बात करें, अगर हम ओपीसी की बात करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं, तो ओपीसी जो हमारा ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement है तो उसका इनिशियल टाइम हमारा कितना होना चाहिए। अगर हम इनिशियल टाइम की बात करते हैं तो इनिशियल टाइम हमारा कुछ 30 मिनट के आसपास होना चाहिए, 30 मिनट। अब इनिशियल टाइम क्या होता है, जब हमारी Cement प्लास्टिसिटी लूज करने लगती है। अगर वो प्लास्टिसिटी लूज कर रही है मतलब अब इनिशियल टाइम अगर पास हो गया, 30 मिनट से हो गए मतलब, तो हमें उसके संग काम करने का समय नहीं मिलेगा। और काम किस तरीके का, जैसे प्लेसिंग हो गई हमारा, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन हो गया, जहाँ तक पहुँचाना है वहाँ पे उसको प्लेस करना है, मिक्सिंग करनी है, तो ये सब जो प्रोसेस है ये बेसिकली हमारा क्या है, इनिशियल सेटिंग टाइम हमारा 30 मिनट होता है हमारे ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement का। अब देखो जैसे क्या होता है, जैसे ही जस्ट हार्डनिंग स्टार्ट होने लगती है उसी को हम इनिशियल सेटिंग टाइम बोलते हैं। तो हम सबसे पहले एक कंसिस्टेंसी टेस्ट करते हैं जिसके वो विकेट एपरेटस को यूज़ करते हैं। कंसिस्टेंसी टेस्ट जब करते हैं तो उसमें हम एक पी अमाउंट का वाटर कंटेंट पता करते हैं कि कब वो 33 से, मतलब जो उसमें रॉड है वो हमारा जो पूरा एपरेटस है उसमें 33 से 35 सेंटीमीटर तक वो किस वाटर कंटेंट में हमारा Cement में अंदर जा सकता है, जो हमारा सैंपल है उसमें कितने तक जा सकता है, उसी वाटर कंटेंट को हम पी बोल लेते हैं। और उसका जब हम 85% उस वाटर कंटेंट का 85% हम लेते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम में, वो उसी वाटर का तो पूछ रहा था कि इस जो स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी में जो पी वाटर था उसका कितना अमाउंट ऑफ वाटर हम यूज़ करते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम में, तो वो हमारा 85% हो गया तो 0.85 हो गया। वहीं पे अगर हम बात करते हैं विकेट एपरेटस को यूज़ करते हैं, लेकिन हमारी जो जो हमारा एपरेटस है उसमें हमारा किस तरीके के निडल यूज़ होती है, तो स्क्वायर निडल यूज़ होती है। सब आपके अलग तरीके के एमसीक्यू हैं, तो हम कोई भी टॉपिक ले रहे हैं तो उसके इंपॉर्टेंट चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। तो स्क्वायर निडल को यूज़ करते हैं जो कि किस, उसका जो साइज़ है वो होता है वन एम एम का। तो जब वो वन एम एम का हमारा जो स्क्वायर निडल है वो फेल कर जाता है पेनिट्रेट करने के लिए, वही हमारा इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट को हम उसका टाइम को नोट कर लेते हैं। तो स्क्वायर निडल यूज़ करते हैं वो भी वन एम एम की, और इसका आंसर हमारा हो जाएगा जीरो पॉइंट एट फाइव। आप देख सकते हो बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, तो ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेल नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि name the lime which is commonly use in white washing. उस चूने का नाम बताइए जिसका प्रयोग सफ़ेदी पुताई के कार्यों में किया जाता है। D M R C दो हज़ार सत्रह, first second shift third shift, S S C दो हज़ार दस, M E S C W S दो हज़ार ग्यारह, Bihar S S C J E दो हज़ार सोलह। इनफैक्ट यहीं नहीं रुकता है, ये अलग तरीके से पूछा गया है कि ऐसा कौन सा टाइप ऑफ लाइम है जो प्लास्टरिंग और वाइट वॉशिंग के लिए यूज़ किया गया है। निम्न में से कौन सा चूना प्लास्टर सफ़ेदी के लिए प्रयोग किया जाता है? यूपी जल निगम दो हज़ार चौदह, एस एस सी दो हज़ार चौदह। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट में ज़रूर इंक्लूड कर लेना। तो जब हम इसकी बात करते हैं तो ये कौन सा, तो किस तरीके का लाइम यूज़ किया जाता है? तो अगर हम इसकी बात करें तो फैट लाइम जो शुद्ध चूना होता है, इसी को प्योर लाइम भी बोला जाता है। हम इसको प्लास्टरिंग के लिए, जो वाइट वॉशिंग है, इनके लिए यूज़ करते हैं। वहीं पर अगर हम इसकी कुछ प्रॉपर्टी की बात करें तो सबसे पहली बात, इसमें 95% कैल्शियम ऑक्साइड होता है। सी ए ओ की बात करी जाए तो 95% प्रेजेंट होता है, तो इसका मतलब 5% हमारी इम्प्योरिटी हो जाएगी। ये भी एक क्वेश्चन है कि जो हमारा लाइम है, जो फैट लाइम है, उसमें कितना इम्प्योरिटी प्रेजेंट होता है, कितने अमाउंट तक का, तो पाँच परसेंट से लेके नाइन्टी फाइव परसेंट तक है अगर, तो पाँच परसेंट अराउंड उसके इम्प्योरिटी प्रेजेंट होती है। वहीं पे अगर हम दूसरे तरीके की बात करें तो जब सी ए ओ में हम वाटर को ऐड कर देते हैं, जब ये वाटर से मिल जाता है तो स्लेकिंग प्रोसेस हो जाती है। तो स्लेक्ड लाइम का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सी ए ओ में जब एच टू ओ मिल जाएगा तो ये बनाता है कुछ सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो इसी को हम स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। तो ये हमारा स्लेक्ड लाइम हो गया। वहीं पर अगर हम बात करते हैं हाइड्रोलिक लाइम की, तो हाइड्रोलिक लाइम कहाँ पे यूज़ किया जाता है, मोटार बनाने के, मोटार यूज़ किया जाता है, मोटार प्रोसेस में, मेसोनरी में यूज़ किया जाता है, जलीय चूना हमारा वहाँ पे यूज़ किया जाता है। क्विक लाइम की अगर बात करें तो क्विक लाइम क्या है, यही जो हमारा सी ए ओ है, जो हमारा सी ए ओ है, जो कैल्शियम ऑक्साइड है, इसी को हम क्विक लाइम बोलते हैं। तो वहीं पर हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो वो कुछ इस प्रकार से है कि according to the classification of ordinary Portland cement by Indian Standard Bureau, which of the following is not a grade of cement. ठीक है, भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा किए गए साधारण पोर्टलैंड Cement ओपीसी के वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा Cement का ग्रेड नहीं है। तो अगर हम Cement की ग्रेड की बात करें तो एस एस सी जे दो हज़ार उन्नीस की क्वेश्चन है ये, तो थर्टी थ्री, फोर्टी थ्री और फिफ्टी थ्री हमारे Cement के ग्रेड हैं। और अगर हम बात करते हैं ऑप्शन सी जो है सिक्सटी थ्री, ये हमारा ग्रेड नहीं है, इन्होंने नहीं पूछा है, not a grade of cement. अगर पूछते कि कौन है ग्रेड तो thirty three, forty three, fifty three तीनों आंसर होते, पर अगर यहाँ पे पूछ रहे हैं कौन ग्रेड नहीं है तो सिक्सटी थ्री ग्रेड का कोई भी Cement अभी हमारे जो इंडियन स्टैंडर्ड ब्यूरो है उसमें मतलब निम्नलिखित नहीं है, उसमें इसका नाम नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन सिक्सटी थ्री ग्रेड का।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़े तो कुछ इस प्रकार से है कि the specific gravity of commonly available ordinary Portland cement is, सामान्य उपलब्ध सा, साधारण पोर्टलैंड Cement का विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है। तो अगर हम Cement की ओपीसी की बात करें तो ये पहली बात तो क्वेश्चन आरआरबी जेई 2019 का है। वेल, अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो हमारा जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है Cement की वो 3.15 होती है। इससे ये तो पता चलता है कि वो ऑप्शन करेक्ट है, पर स्पेसिफिक ग्रेविटी को करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो ली चैटेलियर फ्लास्क टेस्ट किया जाता है। हम किस एपरेटस का यूज़ किया करते हैं, तो ली चैटेलियर का हम यूज़ करते हैं, फ्लास्क जो है उसका यूज़ करते हैं। वेल, अगर हम बात करें तो इसमें हमारा स्टैंडर्ड फ्लूइड लेना होता है, वाटर हम नहीं लेते क्योंकि हमारा हाइड्रेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। तो हम इसके लिए टेस्ट के लिए किस फ्लूइड को यूज़ करते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, तो वो है हमारा केरोसिन। केरोसिन को हम यूज़ करते हैं इस टेस्ट में। तो जब हम स्पेसिफिक ग्रेविटी का टेस्ट करते हैं तो हम केरोसिन को टेस्ट में यूज़ करते हैं वाटर की जगह, क्योंकि वो हाइड्रेशन की प्रोसेस को स्टार्ट कर देता है। वेल, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो वो कुछ इस प्रकार से है कि which of the following four Bogues compound has maximum percentage by volume in hydration of cement. तो अगर हम बात करें हीट ऑफ हाइड्रेशन की, हाइड्रेशन ऑफ Cement में सबसे ज़्यादा जो Cement हाइड्रेशन है इन चार बोग मिश्रणों में से किसकी मात्रा प्रतिशत आयतन के अधिक होती है। तो देखो पहले अगर हम हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात करें तो सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन हमारा सी थ्री ए निकालता है, फिर हमारा आएगा C two S, sorry C three S होता है, फिर हमारा सी फोर ए एफ, फिर हमारा आएगा सी टू एस। तो अगर हम बात करें सी थ्री एस हो जाएगा हमारा सेलाइट, फिर हमारा होता है एलाइट, फिर फेलाइट और फिर वेलाइट। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी थ्री ए बी। तो ये हीट ऑफ हाइड्रेशन में सबसे आगे रहेगा, लेकिन हम कुछ प्रोसेस देख लेते हैं। अगर हम सी थ्री ए की बात करें, बोग्स कंपाउंड बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग लेक्चर है, आप देख सकते हैं जाकर। तो हमारे चार बोग्स कंपाउंड होते हैं। सबसे पहले हम अगर बात करें सी थ्री ए की, तो इसमें एल्यूमिना प्रेजेंट है और लाइम प्रेजेंट है। एल्यूमिना प्रेजेंट है, इस वजह से ये क्या शो करता है, क्विक सेटिंग की प्रोसेस के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है, क्विक सेटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्विक सेटिंग को हम फ्लैश सेटिंग भी बोलते हैं, फ्लैश सेटिंग भी बोलते हैं। और ये हमारा सल्फर के, के लिए, जो सल्फर के लिए रेजिस्टेंस है उसको कम कर देता है, रिड्यूस कर देता है, रिड्यूस कर देता है रेजिस्टेंस किसके लिए, जो हमारा सल्फर अटैक है उसके लिए, तो reduce resistance against sulphur attack. वहीं पर अगर हम बात करें तो इसको हार्मफुल कंपोनेंट, हार्मफुल इंग्रेडिएंट अगर किसी को भी बोला जाता है तो वो कौन है हमारा C three A. Harmful ingredient of Bogues compound, जितने भी बोग्स कंपाउंड उनमें सबसे ज़्यादा हार्मफुल हम सी थ्री ए को देते हैं। वहीं पर अगर हम सी थ्री एस की बात करें तो आप देखिए लाइम है और सिलिका है, तो लाइम सिलिका का कंपोनेंट हमेशा ओपीसी में सबसे ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन स्ट्रेंथ में भी किस तरीके की, तो अर्ली स्ट्रेंथ की अगर हम बात करते हैं, अर्ली स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है ये, अर्ली स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ऊपर से ये रेजिस्टेंस शो करता है, किसके लिए रेजिस्टेंस शो करता है, तो फ्रॉस्ट और थ्रोइंग के लिए, फ्रॉस्ट और थ्रोइंग के लिए। ये आपने बहुत अच्छी चीज़ है, आप देख लीजिएगा वीडियो में ज़रूर, हमने बहुत अच्छे से समझाया है। तो फ्रॉस्ट और थ्रोइंग क्या होता है, उसके लिए हमारा ये जो सी थ्री एस है ये रेजिस्टेंस शो करता है। वेल, वहीं पर अगर हम सी टू एस की बात करें तो सी टू एस हमारा अल्टीमेट स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अल्टीमेट स्ट्रेंथ मतलब लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अर्ली स्ट्रेंथ से मतलब है सात से चौदह दिन में इसकी हाइड्रेशन प्रोसेस हो जाती है। पहले इसमें एक साल तो कम से कम लगते हैं और लॉन्ग प्रोसेस जो है पूरा है तो वो चौदह साल तक पहुंच जाता है। तो अल्टीमेट स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसका मतलब हम किस तरीके की आ, जब हमारे को इस तरीके का कंस्ट्रक्शन करना है, जब हमारे डैम्स का ब्रिजेस का कंस्ट्रक्शन करना है, तो हम सी टू एस की मात्रा को ज़्यादा करते हैं क्योंकि वो लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए प्रोसेस चलती है, कंस्ट्रक्शन चलता है। ये भी हमारा जो रजिस्ट जो अटैक होता है, केमिकल अटैक के लिए रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर देता है, ये रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर देता है, ये रिड्यूस कर देता है सी थ्री एस। वहीं पर सी फोर ए एफ की बात करें तो ये कोई भी इंजीनियरिंग प्रॉपर्टी को इम्पार्ट नहीं करता, वो तो आयरन होने की वजह से ये थोड़ा सा कम रेजिस्टेंस कम करता है हमारा सल्फर अटैक की तरफ, लेकिन ये कोई भी engineering property, no engineering property, तो कोई भी इंजीनियरिंग प्रॉपर्टी इसको इम्पार्ट नहीं करता सी फोर ए एफ। तो इसका होना ना होना हमारे लिए उतना प्रॉब्लमेटिक नहीं है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे हीट ऑफ हाइड्रेशन में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी होगी, तो सी थ्री ए की होगी। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो वो कुछ इस प्रकार से है कि the diameter of plunger used in wicket apparatus is of, wicket उपकरण में उपयोग किए गए प्लंजर का व्यास है twenty M M, ten M M, five M M, twenty five M M. Haryana S S C J shift दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है। लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो विकेट प्लंजर, पहली बात तो विकेट एपरेटस यूज़ कहाँ किया जाता है, तो सबसे पहली बात कंसिस्टेंसी टेस्ट जो होता है हमारा, कंसिस्टेंसी टेस्ट जो हम Cement के लिए करते हैं उसमें हमारा विकेट एपरेटस यूज़ किया जाता है, विकेट एपरेटस को यूज़ करते हैं। वेल विकेट एपरेटस की बात करें तो इसकी पूरे मोल्ड की भी डायमेंशन को देख लेते हैं। तो अगर हम मोल्ड की डायमेंशन की बात करें तो ये कुछ इस तरीके से होता है। तो जो हमारा ऊपर का डायमीटर है वो कुछ 80 एम एम के आसपास होता है और जो नीचे का है वो हमारा 100 एम एम के आसपास का होता है, 100 एम एम। और अगर इसको सेंटीमीटर में लिखना है तो 8 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर। वेल वहीं पे अगर हम हाइट की बात करें तो ये हमारा कुछ 40 एम एम के आसपास होता है। तो हमारा जो प्लंजर है, जो हमारा ऊपर की रॉड है, जो रॉड है वो हमारी 50 एम एम, जो उसकी हाइट है वो हमारी होनी चाहिए 50 एम एम, और जो इसकी डायमीटर है वो होती है हमारी 10 एम एम। तो अगर हम बात करें तो ऑप्शन में हमारा 10 एम एम दे रखा है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके आ, बात करें जो हमारी इसकी रॉड है, अगर लेंथ की बात करें तो 50 एम एम होती है और इसकी डायमीटर की बात करें तो वो कुछ हमारी 10 एम एम होती है। वेल, मुझे ये लगता है कि मैंने जो इनिशियल सेटिंग टाइम है उसमें मैंने थोड़ा सा गड़बड़ बोल दिया, सेंटीमीटर बोल दिया है। वेल, यहाँ पर हमारा क्या होगा, एम एम होगा, तो ये इसको आप क्लियर कर लीजिएगा। 33 से 35 एम एम तक अगर वो हमारा आ, जो हमारी रॉड है वो अगर जाती है, या फिर नीचे से हमारा बॉटम से 5 टू 7 एम एम और अप से हमारा 33 से 35 एम एम जो है, एम एम है, सेंटीमीटर नहीं है, एम एम है, तो हमारा इनिशियल सेटिंग टाइम में विकेट एपरेटस का नीडल को यूज़ करते हैं। वेल, तो ये हमारा सब एम एम में है, तो हमारे ऊपर की ये डायमीटर 80 एम एम मोल्ड में, 100 एम एम नीचे, 40 एम एम का पूरा हाइट है, और रॉड जो हमारी यूज़ होती है उसकी लेंथ है हमारी 50 एम एम, ये लेंथ है, और जो डायमीटर है वो 10 एम एम है। वहीं पे अगर हम बात करें जो, तो हमारा जब टाइम जो हम टेस्ट करते हैं उस टाइम पे टेम्परेचर हमारा कितना होना चाहिए, तो twenty seven plus minus two degree centigrade से ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होना चाहिए, twenty seven plus minus two रहेगा। वेल, हम अगर ह्यूमिडिटी की बात करते हैं, वहीं पर अगर हम ह्यूमिडिटी की बात करें तो नाइन्टी परसेंट ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। अगर हम बात करें, ये सब क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, तो कितनी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए हमारे विकेट अपरेटस वाले टेस्ट के लिए, तो वो कंसिस्टेंसी टेस्ट के लिए तो नाइन्टी परसेंट ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। टेम्परेचर हमारा twenty seven plus minus two percent होना चाहिए। वेल, अगर हम बात करते हैं प्लंजर के वेट की, जो प्लंजर है जिसका डायमीटर टेन एम एम है और लेंथ हमारी फिफ्टी एम एम है, अगर हम इसके वेट की बात करते हैं, वेट की बात करें तो ये थ्री हंड्रेड ग्राम होना चाहिए। ये भी एक एमसीक्यू में पूछा गया है, तो इसका वेट कितना होना चाहिए, थ्री हंड्रेड ग्राम के आसपास होना चाहिए। तो ये सब कुछ इसकी ऑप्शंस थे। वेल, हम, हमने ये सब डिस्कस कर लिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा टेन एम एम हो जाएगा, B option will be the correct answer. और अगर हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो वो कुछ इस तरीके से है कि the soundness of cement is tested by, cement की निर्दोषिता द्वारा जांची जाती है। तो हम अगर बात करें विकेट एपरेटस टेस्ट की, तो अभी हमने देखा था विकेट एपरेटस टेस्ट कंसिस्टेंसी के लिए यूज़ किया जाता है। तो अगर हम साउंडनेस की बात करें तो सबसे पहली बात, साउंडनेस किस किस की वजह से होती है, साउंडनेस की अगर हम बात करते हैं तो ये किस किस की वजह से होती है, तो वेल साउंडनेस अगर हम बात करें तो हमारे पास लाइम है, लाइम है प्रेजेंट, एक तो लाइम होता है, एक होता है हमारा मैग्नीशिया। तो लाइम हमारे स्ट्रेंथ के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन सिक्सटी टू से सिक्सटी सेवन परसेंट के बीच में होना चाहिए, पर उससे ज़्यादा अगर हो जाता है, वो एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट होता है, तो वो साउंड एंड साउंडनेस प्रॉब्लम करता है, मतलब साउंडनेस की प्रॉब्लम होने लगती है, अनसाउंडनेस होने लगता है, मैग्नीशिया और सल्फर। लेकिन हम जो टेस्ट है वो सल्फर के लिए नहीं कर सकते, आप ऐसा टेस्ट नहीं है जो सल्फर की वजह से जो साउंडनेस की प्रॉब्लम है उसको मीज़र कर पाए। तो अगर हम सिर्फ लाइम की बात करते हैं, लाइम को मीज़र करता है हमारा ली चैटेलियर टेस्ट। अगर हम बात कर रहे हैं ली चैटेलियर टेस्ट जो है हमारा, वो अनसाउंडनेस को पता करता है लाइम की वजह से। लेकिन अगर लाइम और मैग्नीशिया दोनों की वजह से बात करते हैं तो वो हमारा है ऑटोक्लेव टेस्ट। ऑटोक्लेव टेस्ट है वो हमारा दोनों की वजह से बात करता है, जो है लाइम और मैग्नीशिया। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो ये बोल रहा है कि अनसाउंडनेस टेस्ट कौन, साउंडनेस ऑफ सीमेंट कौन पता करता है, तो ली चैटेलियर एपरेटस पता करता है। अगर ऑटोक्लेव होता तो फिर हमको देखना पड़ता कि किसके कारण बात कर रहा है, तो यहाँ पे हमारा ली चैटेलियर ऑप्शन हो जाएगा। आर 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 बी दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेल अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो ये भी देखिए अब कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितनी बार पूछा गया है कि initial setting time for cement should not be less than, तो कितने मिनट से ज़्यादा, अगर ये कोई सीमेंट इन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया है तो आप ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी जो सीमेंट है उसको लेके चलेंगे। तो सीमेंट के लिए प्रारंभिक सेटिंग टाइम कितने मिनट से कम नहीं होना चाहिए, तो हम डिस्कस कर चुके हैं। पहली बात तो हम कंसिस्टेंसी टेस्ट से पी निकालते हैं, फिर उसके बाद हम zero point eight five P से हम टेस्ट करते हैं, और जो हमारी स्क्वायर निडल है, एक एम एम की जो स्क्वायर निडल है वो इम्प्रेशन मतलब पेनिट्रेट नहीं करनी चाहिए, वही टाइम हमारा सेटिंग टाइम हो जाता है। तो अगर हम बात करते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम की, तो थर्टी मिनट्स जो है हमारा ओ पी सी के लिए वो उतना होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। और आप देख ही सकते हो कितने एग्जाम है, Haryana S S C J E, S S C J E दो हज़ार अठारह, डी डी ए दो हज़ार अठारह, S S C J E दो हज़ार अठारह, एन बी सी सी दो हज़ार सत्रह, R U P R V N L A E दो हज़ार सोलह, U P S S C J E दो हज़ार पंद्रह, Bihar S S C J E दो हज़ार सोलह, इतने एग्जाम में पूछा गया है। तो ये पॉइंट्स तो आपके मतलब ये फिर रिपीट हो सकते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके नोट्स में इंक्लूड होने चाहिए। वेल नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो वो कुछ इस तरीके से कि which of the following test are used for testing tiles. तो जो हमारे टाइल्स हैं, निम्नलिखित परीक्षणों में से कौन सी टाइल के परीक्षण के लिए उपयोग किया जाता है? तो SSC JE 2018 में पूछा गया है। तो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ टेस्ट, तो भाई आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आपको भी पता चल जाएगा जो टेस्ट है, मतलब हम टाइल्स यूज़ करते हैं उसके लिए कौन कौन से टेस्ट होने चाहिए। तो एक तो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ टेस्ट, भंजक सामर्थ्य परीक्षण, इम्पैक्ट टेस्ट हम टफनेस को पता करने के लिए करते हैं तो ये भी करेंगे, संकट परीक्षण, ट्रांसफर स्ट्रेंथ टेस्ट, तो ऑब्वियसली जो हमारा टाइल्स है हम उस पर ट्रांसफर लोड भी लगाते हैं, तो हमारा अनुप्रस्थ सामर्थ्य परीक्षण, और वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट, जल अवशोषण परीक्षण, वही वाटर कितना एब्जॉर्ब करता है ये भी हम टाइल्स के लिए पता करते हैं। तो हमारे जो टाइल्स का टेस्टिंग है उसमें ये चारों टेस्ट को किया जाएगा, breaking strength, impact, transfer strength और वाटर एब्जॉर्प्शन, सारे टेस्ट को किया जाएगा। तो इसी हिसाब से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि वन टू थ्री फोर हम सारे टेस्ट को करेंगे। वेल अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते तो अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि which of the following defect appears due to presence of alkalis in the bricks. ईंटों में क्षार की उपस्थिति के कारण निम्न में से कौन सा दोष प्रकट होता है? SSC JE 2018 का क्वेश्चन है। तो अगर आपको याद हो तो एल्कलीज हमारे आ, Cement में भी प्रॉब्लम कर रहे थे और हमारा ब्रिक्स में भी प्रॉब्लम कर रहा है। तो इनकी वजह से एक प्रॉब्लम होती है जिसे बोलते हैं एफ्लोरेसेंस। तो फूलना जो है, जो ये प्रॉब्लम होती है ये हमारे एल्कलीज की वजह से होता है कि वाइट वाइट सा पाउडर शेप पाउडर आ जाता है हमारे ब्रिक्स या फिर Cement के ऊपर, इसी को एफ्लोरेसेंस बोलते हैं। वहीं अगर हम बात करें एल्कलीज इन Cement, अगर Cement में पूछा जाता है कि Cement में कैंसर, कैंसर ऑफ Cement किसको कहा जाता है, तो एल्कलीज ही है वो पदार्थ जो मतलब जिसकी वजह से हम कैंसर ऑफ Cement उसे बोलते हैं। तो जितने भी ऑप्शन है, ब्लोटिंग, ब्लैक कोर क्रैक्स और एफ्लोरेसेंस, उसमें से efflorescence is the correct answer. जो वाइट कलर का पाउडर हमारा दिखने लगता है वही हमारे एल्कलीज की वजह से होता है। वेल अगल, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो वो भी कुछ हमारे डिफेक्ट की तरफ ही है। तो आप ऐसे देख सकते हैं कि the defect that is caused by the falling of rain water on the hot surface of the bricks is known as. ईंटों की गर्म सतह पर बारिश के पानी के गिरने के कारण जो दोष होता है उसे किससे जाना जाता है? तो SSC JE 2018 में, फिर इनफैक्ट SSC JE में 2017 में फिर से पूछा गया था, लेकिन अलग तरीके से कि the shape of bricks get deformed due to rain water falling on the hot brick, this defect is known as. ईंट के आकार गर्म ईंट पर बारिश पड़ने के कारण विकृत हो जाता है, इस विकृति को क्या कहते हैं? ऑप्शंस देखते हैं। तो ऑप्शन है ब्लिस्टर, फफोला, कफ्स, चटखा, शियर क्रैक्स, अपपूरन, दर्रा या फिर एफ्लोरेसेंस, उत्फूलन। तो ये एमपी सब इंजीनियरिंग में भी पूछा गया है इस क्वेश्चन को घुमा के, तो आप देख सकते हो कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो वहीं पे अगर हम डायग्राम देख लें तो कुछ डायग्राम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो पहला एफ्लोरेसेंस जो मैंने अभी बताया था कि एल्कलीज कारण होने के कारण, ये जो एल्कलीज हमारे ब्रिक्स में प्रेजेंट होता है, इसके होने के कारण एक वाइट कलर का पाउडर आ जाता है जिसे हम एफ्लोरेसेंस बोलते हैं। वहीं पे हम बात करें क्रैक, तो ज़्यादा लोडिंग के कारण जो क्रैक्स आपको देखने को मिलते हैं, आपको क्रैक्स देखने को मिलते हैं, तो ये आपके क्रैक्स हो गए। वेल इसको हम बोलते हैं, ये जो चीज़ है आपको यहाँ पे हमने एक ऑप्शन पढ़ा है कफ्स, तो हमारा क्या है कफ्स जो आपको देखने को मिलेंगे यही है।
वेल, अगर आप उसकी बात करते हैं ब्लिस्टर्स, तो ब्लिस्टर्स का क्या है, वो फूल, ब्लिस्टर मतलब कुछ वो पड़ जाते हैं जो छोटे छोटे फफूले से पड़ जाते हैं, उसे हम ब्लिस्टर्स बोलते हैं। और अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो वो कह रहा है कि रेन के फॉल होने की वजह से हॉट सरफेस पे जो हमारा क्रैक देख, मतलब जो हमारा डिफेक्ट देखने को मिलता है वो क्या है। देखो लोड के बढ़ने की वजह से हमें शेयर क्रैक देखने को मिलेंगे और एल्कली के प्रेजेंट की वजह से एफ्लोरेसेंस देखने को मिलेंगे। तो जो ये कफ्स हैं ये बेसिकली क्या होता है, जो हमारी गर्म ईंटें हैं उस पर जब बारिश पड़ती है तो हमारे कफ्स देखने को मिलता है। तो यही जो कफ्स की प्रॉब्लम है इसी को ये आप देख सकते हो, ये कफ्स हैं, यही हमारा वो डिफेक्ट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन कफ्स। तो कफ्स वो डिफेक्ट है जो रेन वाटर रेनिंग होने की वजह से गर्म ईंटों पे पड़ती है, तो जो डिफेक्ट देखने को मिलता है वो हमारा कफ्स है। वेल नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि dash is the agent of transportation of alluvial soil. तो हमने बहुत अच्छा लेक्चर किया है, अगर आपने सीरीज देखी हो तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल्स पे हमने उनके एजेंट की वजह से जो जितने भी सॉइल हमने उनको डिस्कस किया है, तो आप ये देख सकते हैं। तो एलुवियल सॉइल जो है हमारी बेसिकली जो पहाड़ों से पानी आता है वो अपने संग कुछ आ, सिल्ट को, जो अपने सैंड पार्टिकल्स हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स को लेके आते हैं। तो जो हमारे प्लेन्स में आने के टाइम पे जब पहाड़ों से आया पानी और जब प्लेन में आता है तो वेलोसिटी स्लो हो जाती है, तो वो यहाँ पर इकट्ठे होने लगते हैं। तो जो सैंड पार्टिकल, जो सेडिमेंट्स हमारे रिवर बैंक पर हमारा डिपॉजिट हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, उस तरीके की मिट्टी को हम क्या कहते हैं, वो हमारा एलुवियल सॉइल होता है। और ये किस वजह से आया, रनिंग वाटर की वजह से। तो अगर इसके एजेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो running water will be the correct answer. आप देख सकते हैं ये B E C I L N M R C J E civil में पूछा गया दो हज़ार उन्नीस। तरीके से है कि for quality control of Portland cement the test initially done is, Portland cement की गुणवत्ता नियंत्रण के लिए अनिवार्य रूप से किए जाने वाले परीक्षण है। दो हज़ार अठारह S S C J E का क्वेश्चन, सेम यही क्वेश्चन आपको फिर थोड़ा घुमा के S S C J E दो हज़ार सत्रह, S S C J E चार मार्च दो हज़ार सत्रह, मतलब बार बार पूछा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सेटिंग टाइम भी हम चेक करते हैं भाई, पोर्टलैंड Cement में सेटिंग टाइम जो इनिशियल सेटिंग टाइम है, फाइनल सेटिंग टाइम है, इसके लिए हमें कंसिस्टेंसी टेस्ट करना पड़ता है। तो ये तो हम करते हैं, साउंडनेस हम पता करते हैं, क्योंकि अगर साउंडनेस पता नहीं करेंगे और उसकी मात्रा ज़्यादा हो गई तो हमारा वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा तो क्रैक देखने को मिलेगा, तो हमें साउंडनेस का भी टेस्ट करना पड़ता है और टेंसाइल स्ट्रेंथ भी करना पड़ता है, क्योंकि जो हमारा Cement है वो टेंसाइल फोर्स को ज़्यादा बियर नहीं कर सकता, तो हमें टेंसाइल टेस्ट भी करना पड़ता है ब्रिकेट टेस्ट के लिए। तो सारे जो ऑप्शन है, मतलब all the options are correct, जितने भी तरीके के टेस्ट हैं हमें सारे अपने पोर्टलैंड Cement के क्वालिटी के कंट्रोल को चेक करने के लिए, उसकी गुणवत्ता के नियंत्रण के नियंत्रण के लिए हमें सारे टेस्ट को परीक्षण को करना पड़ता है। तो ऑल ऑफ द करेक्ट सही विकल्प है, सारे विकल्प सही हैं, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। वेल नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि the maximum size of clay particle is, चिकनी मिट्टी के कणों के अधिकतम माप है। ये आवास विकास JE, UP triple S C JE, D S S B JE, फिर एयर बहुत अथॉरिटी जो ए आई का जेई का पेपर है, N M R C J E, Bihar S S C J E, सबका पेपर का क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हम सिर्फ इसको नहीं देखेंगे, इसमें हम सिर्फ इसी को नहीं देखते हैं कि क्ले के पार्टिकल का साइज़ क्या है, हम सबको देख लेते हैं। तो अगर हम बात करते हैं कि क्ले के साइज़ का पार्टिकल क्या है, तो वेल अगर हम डिस्कस करें तो सबसे पहले हम लिखते हैं बाउल्डर। बाउल्डर का साइज़ अगर आपको आता है तो आप लोग भी लिखते चलिए। कॉपी पेपर पे पेन पेपर लेके बैठा करिएगा, ये जितने भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फिर ज़रूर इस बार बताइएगा कमेंट में कि आपके कितने क्वेश्चन के आंसर सही थे। Well boulder, cobble, gravel, sand, silt, जिसको हम एम से भी डिनोट करते हैं, और फिर हमारा आता है क्ले। तो हम इनके साइज़ को डिस्कस करते जाएँगे। तो अगर 300 एम एम से ऊपर का साइज़ है, 300 एम एम से ऊपर का साइज़ है तो वो हमारा बाउल्डर हो जाएगा। कोबैल की बात करें तो थर्टी एट्टी से 300 एम एम की बात करें तो वो हमारा कोबैल हो जाएगा। फिर हम ग्रेवल की बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारा 4.75 से लेके 80, तो जैसे 4.75 एम एम है वहाँ से लेके जितना भी 80 तक है, 80 एम एम तक हमारे जितने भी साइज़ हैं वो ग्रेवल के अंदर आते हैं। वेल अगर हम इसमें बात करें सेंड की, तो सेंड का क्या है कि हमारा zero point seven five, zero point zero seven five M M से लेके जितना भी हमारा 4.75 एम एम तक है, जितने भी साइज़ इसमें आते हैं, इसमें भी फाइन, कोर्स, मीडियम तीनों तरीके के आ जाएँगे। तो ये जो हमारा सेंड का पूरा डिस्क्रिप्शन है, सेंड में आ जाएगा साइज़ पार्टिकल। वेल अगर हम बात करते हैं 0.002 से लेकर 0.075 एम एम तक, तो ये सिल्ट पार्टिकल में आते हैं। और जो हमारा क्ले है इसका मतलब वो क्या है, 0.002 एम एम से भी छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो मेरे सिल्ट के, वो मेरे क्ले के पार्टिकल्स हैं। तो क्वेश्चन यही पूछ रहा था कि आपको, आपको क्या लगता है कि क्ले के पार्टिकल जो हैं हमारे, क्ले के पार्टिकल्स जो हैं उनका साइज़ क्या है, तो 0.002 होगा या zero point triple zero two होगा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, C will be the correct answer. 0.002 M M से छोटे पार्टिकल हमारे क्ले साइज़ के पार्टिकल हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार और, बाउल्डर हमारा 300 एम एम से ज़्यादा बड़ा, और जो हमारा कोबल है वो एट, एट्टी से लेकर थ्री हंड्रेड एम एम के बीच में, ग्रेवल 4.7 से 80 के बीच में, फिर हमारा 0.07 एम एम से लेकर 4.7 एम एम के बीच में सेंड। तो देखो कितने सारे एमसीक्यू हो गए, ये कोई भी साइज़ को लेके पूछ सकता है, तो ये भी हमारे साइज़ के, ये साइज़ की टेबल आपको याद होनी चाहिए। तो कितने सारे एमसीक्यू आपके इसी से बन जाएँगे इस वाली टेबल से, तो ये टेबल आपको याद होनी चाहिए। वहीं पे अगले प्रश्न कुछ इस प्रकार से कि identify the correct statement pertaining to Wilkes creep theory used in the design of impervious floor for structure found in pervious soil. भेद्य मिट्टी पे पाई जाने वाली संरचनाओं के लिए अभेद्य फर्श के डिजाइन में प्रयुक्त ब्लेक के विस्फरण सिद्धांत के संबंधित सही कथन की पहचान करें। तो सबसे पहली बात, अगर हम विल्क्स थ्योरी की बात करें तो, तो सी हमारा एक विल्क्स कांस्टेंट है, वहीं पे वो क्या कहता है, हेड लॉस अपॉन एल, तो ये कांस्टेंट है। तो इसमें अगर हम बात करें तो अगर हेड लॉस को हम एल के इस तरीके से लिख सकते हैं, हेड लॉस जो है हमारा क्रीप लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, तो जितनी ज़्यादा हेड लॉस उतना ज़्यादा क्रीप लेंथ। तो अब अगर हम बात करते हैं तो ये क्या कह रहा है, पहला ऑप्शन कह रहा है कि head loss is directly proportional to the square root of creep length, तो भाई स्क्वायर रूट तो दूर दूर तक नहीं दिख रहा, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। Head loss is inversely proportional to the square root of creep length, तो स्क्वायर रूट है ही नहीं, तो ये भी ऑप्शन गलत। अब देखिए कहता है कि head loss is inversely proportional to the creep length, तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल तो दूर दूर से नहीं दिख रहा है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है।
तो head loss is directly proportional to the creep length. तो डी ऑप्शन जो है हमारा ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। SSC JE 2019 का क्वेश्चन है, तो D option will be the correct answer कि हेड लॉस जो है बिल्स क्रीप थ्योरी में हमारा जो हेड लॉस है वो जो हमारा लेंथ है, क्रीप लेंथ है, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। वेल अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो the swelling nature of black cotton soil is primarily due to the presence of कपास, काली कपास मृदा के फूलने की प्रकृति मूल रूप से किसकी उपस्थिति के कारण होती है? तो सबसे पहली बात मोंटमोरिलोनाइट, केलोनाइट, हेलाइट और वर्मिकुलाइट। तो अगर हम इनकी बात करें तो इनमें से जो मोंटमोरिलोनाइट है ये है ना सबसे ज़्यादा, मतलब इसके वजह से जो है ये स्वेलिंग का नेचर देखा जाता है। जब इसमें वाटर कंटेंट आता है तो क्या होता है, ज़्यादा वाटर आ जाएगा तो ये स्वेल करने लगती है, पर वाटर कंटेंट एक अमाउंट से कम हो जाता है तो ये श्रिंक करने लगती है, मतलब एकदम कड़क हो जाती है। इसके संग काम करना बहुत ही ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम है। कंस्ट्रक्शन के लिए इस सॉइल को बहुत कम यूज़ किया जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव सॉइल है, बहुत एक्सपेंड करती है, फैलती बहुत है। पर वहीं पे कॉटन की जो खेती है, कपास की जो खेती है, उसके लिए ये जो हमारी ब्लैक कॉटन सॉइल है बहुत अच्छी है। तो आप देख सकते हो कि MP sub engineer, RRB JE, in fact E S C I J E और ये U P R V U N L J E 2016 सब में पूछा गया, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेल अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो वो कुछ इस तरीके से कि lacustrine soil are transported by. तो मैंने आपको इसी सॉइल, ये जो क्वेश्चन है इसको चार एग्जाम में पूछा गया, तो ये सब लगाया है कि अलग अलग तरीके से पूछा गया है भाई कि जो लेकेस्ट्राइन सॉइल है ये किस चीज़ से रिलेटेड है। तो पहली बात कि जो लेकेस्ट्राइन सॉइल है वो किस, मतलब उसका एजेंट क्या है। तो सबसे पहली बात करें तो सॉइल की बात करें तो एलुवियल सॉइल का रीज़न क्या था हमारा, वाटर, जो रनिंग वाटर है वो था। वेल अगर हम बात करें को एलुवियल सॉइल का तो इस पर बहुत अच्छा लेक्चर है, आप पूरे ट्रांसपोर्टेड सॉइल पे देख सकते हैं। को एलुवियल का जो हमारा था वो था हमारा ग्रेविटी, उसका रीज़न क्या था, ग्रेविटी की वजह से जो सॉइल आती है वो उसी को हम टेलस भी बोलते हैं। वहीं पे लोएसिस और एल लाइन सॉइल के लिए हमारा क्या था, एयर, जो विंड है वो रिलेटेड थी। वहीं पे अगर हम लेकोस्ट्राइन सॉइल की बात करें तो ये लेक्स में पाई जाती थी। हम लेकोस्ट्राइन सॉइल का रीज़न क्या है, लेक्स। तो इस क्वेश्चन का अगर आंसर की बात करें किसकी वजह से ट्रांसपोर्ट होती है, तो लेक की वजह से ट्रांसपोर्ट होती है। तो लेकोस्ट्राइन सॉइल का आंसर हो जाएगा वह it is transported due to lake, तो lake will be the correct answer. Well हम अगर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो वो कुछ इस तरीके से, कोहेजन लेस सॉइल इज, संसजनहीन मृदा होती है, silt, sand, clay, none of the above. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो ये भी बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया, F C I, S S C J, U P J N दो हज़ार चौदह तेरह, जे ई दो हज़ार अठारह, तो ये सब एग्जाम में पूछा गया है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कोहेसिव सॉइल होती है और एक नॉन कोहेसिव सॉइल होती है। तो जिसमें कोहेजन नहीं होता, जिनके पार्टिकल्स के बीच में कोहेजन नहीं होता, वो सॉइल कौन सी है? तो सेल्ट, सैंड जो है, जो बालू है, सिल्ट, सैंड, क्ले और नन ऑफ द अबव। तो सिल्ट और क्ले में कोहेसिवनेस थोड़ी सी देखी जाती है, लेकिन जो सैंड है उसमें हमारा कोहेसिव करेक्टर नहीं देखा जाता। तो बालू जो है हमारा कोहेसिव लेस सॉइल है, कोहेजन लेस सॉइल है, तो B will be the correct answer. अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो जो बी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेल, नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से कि what is the water cement ratio required to complete the reaction of hydration of cement. Cement के जल योजन की प्रतिक्रियाओं के पूरा करने के लिए जल सीमेंट अनुपात डब्ल्यू बाई सी हमारा वाटर सीमेंट रेशियो है उसका क्या होना जरूरी है। तो E S C nineteen ninety six, E S C का क्वेश्चन है तो बहुत इंपॉर्टेंट है और SSC JE 2018 में पूछा गया है। तो अगर हम इसकी बात करें तो देखो हमारा दो तरीके से क्वेश्चन आता है, एक तो सीमेंट के हाइड्रेशन के लिए पूछते हैं, एक फुल हाइड्रेशन के लिए पूछते हैं। तो सीमेंट के हाइड्रेशन के लिए क्या है, 23% पानी चलेगा। 23% की बात करें तो जो सीमेंट है उसके हाइड्रेशन के लिए, लेकिन कंप्लीट हाइड्रेशन के लिए हमें 15% और ऐड करना पड़ता है। क्यों? तो टोटल कितना हो गया 38%, क्योंकि जो वॉइड्स है वो एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर को, लेकिन अगर हमने 15% वाटर एब्जॉर्ब नहीं किया तो वॉइड्स में चला जाएगा और हाइड्रेशन पूरी नहीं होगी। हाइड्रेशन पूरी नहीं होगी तो स्ट्रेंथ को गेन नहीं करेगा अगर हाइड्रेशन पूरी नहीं होगी, और, और ज़्यादा वाटर डाल दिया जितना वाटर सीमेंट से तो वो स्लरी फॉर्म हो जाएगा, फिर उतनी स्ट्रेंथ नहीं मिलेगी, मतलब उसमें उससे वर्केबिलिटी तो इंक्रीज हो जाएगी लेकिन हमें फिर उतनी स्ट्रेंथ नहीं मिलेगी। तो हमारा जो मैक्सिमम जो वाटर हम पुट कर सकते हैं, पोर कर सकते हैं, वाटर सीमेंट रेशियो जो है हमारा 0.35 से लेकर 0.45 के बीच में, इस क्योंकि ये 38% इसी के बीच में लाई कर रहा है, तो C option will be the correct answer. तो मतलब इस, इसी बीच में पानी को देना है, कम भी नहीं दे सकते नहीं तो वो हाइड्रेशन पूरी नहीं होगी, और ज़्यादा देंगे तो हमें स्ट्रेंथ पूरी नहीं मिलेगी। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको इसका डाटा को थोड़ा सा समझ के रखना है। वेल, आज हमने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिस्कस किए, ऊपर से हम उनके ऑप्शंस को भी डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ये ज़रूर आप अपने कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Well, thank you so much for watching and if you like the session please like and subscribe the channel. PDF आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। Thank you so much for watching, take care.